अरे राहुल योगी जी आज तीन दिन हो गए अपने गांव से निकले हुए काम की तलाश में। चार शहर अपना लोग घूम चुके, अभी किसी शहर में भी काम नहीं मिल पाया है। जेब में खाने तक के लिए पैसे नहीं थे। अच्छा हुआ ये रास्ते में bhandara चल रहा था, यहाँ पर ये patlidaal खिलाई जा रही है, patlidaal ही खा लेती। मोदी जी सबसे अच्छी बात तो ये हुई, मुझे आपको और योगी जी को, केजरीवाल जी को तो भंडारे की patlidaal मिल गई। और वो देखो अपने साथ आए हुए शिवराज सिंह जी और अखिलेश यादव ऐसी खड़े हुए हैं, अभी देखो उन्हें दाल नहीं मिल पाई है। भंडारे में खाने वालों की कितनी लंबी लाइन लगी हुई है, पता नहीं इन लोगों को कब खाना मिलेगा। राहुल इन लोगों को भंडारे की patlidaal तो मिल जाएगी, ये सोचो अपना लोगों को काम कब मिलेगा। फिलहाल ये भंडारे की patlidaal लग बहुत अच्छी रही है, बड़ा मजा आ रहा है इस दाल को खाते हुए। भाई साहब थोड़ी सी patlidaal और दे दो मेरी प्लेट में, थोड़ी सी और दे दो बस। अरे भाई साहब आपकी प्लेट में पहले से ही इतनी ज्यादा दाल है, पहले उस दाल को तो खाओ फिर मैं आपको दूंगा। देख नहीं रहे हो कितनी लंबी लाइन लगी हुई है। रोड पर जब bhandara किया जाता है तो खाने वालों की भीड़ जमा हो जाती है। देखो इस टाइम कितनी लंबी लाइन लगी हुई है। दाल भरपूर है, पहले सब लोगों को मिल जाए उसके बाद आपको और दूंगा मैं। पहले ये तो खाओ जो प्लेट में दाल है आपके। भाई साहब ये दाल तो हम खा ही लेंगे, काम की तलाश में निकले, भूख बहुत तेज लगी है, चार शहर घूमा है, किसी शहर में भी काम नहीं मिला। वो तो ये अच्छा हुआ आपका bhandara यहाँ पे चल रहा था, भंडारे में ये patlidaal खाने को मिल गई। अरे आप सब लोगों के लिए ही तो मैं ये bhandara कराता हूँ। रोड पर bhandara कराने का मेरा यही मकसद होता है कि जितने भी यात्री जो परेशान फिर रहे हैं वो सब खाना खा लें। भाई साहब bhandara करा के तो आप बहुत अच्छा कर रहे हो, ये बताओ इस शहर में कहीं पे काम मिलेगा? जरूर मिलेगा इस शहर में काम, बहुत काम है इस शहर में। भंडारे का खाना खाने के बाद मुझसे मिलके जाना। अरे भाई साहब भंडारे की patlidaal तो हम खा चुके, आप बता दो कहाँ पर काम मिलेगा, अब वहीं पे चल रहे हैं हम। बताता हूँ बताता हूँ भाई साहब, यहाँ से दो किलोमीटर दूर अमित शाह जी की एक गुड़ की फैक्ट्री है, वहाँ पे जाके काम कर लो, उस फैक्ट्री में बहुत मजदूरों की जरूरत है। अरे भाई साहब आपने जगह भी वो बताई जहाँ से हम होके आ रहे हैं, वहाँ तो उनकी फैक्ट्री में majdoor पूरे हो गए, उन्हें मजदूरों की जरूरत नहीं है। तो भाई साहब ये भंडारे की patlidaal खाओ और काम की अपने आप तलाश करो। और भाई लोगों वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
मोदी जी आज तो आप छा गए, बिल्कुल छा गए। थोड़ा सुर को और ऊंचा करिए, और ऊंचा करिए सुर को। अरे बहन सोनिया जी चाहूंगा कैसे नहीं, आप इतना अच्छा हारमोनियम बजा रही हो कि मुझसे रुक ही नहीं मिल रहा है, मेरे अपने आप मुंह से गीत निकल जा रहा है, क्या करूं? लो मेरा एक नया लोक गीत सुनो। राहुल अगर तुम ढोलक सही से और बजा दो तो और ही ज्यादा मजा आ जाएगा। मोदी जी एक बात बताओ, और कैसे ढोलक बजाऊं? अच्छी तरीके से तो ढोलक बजा रहा हूँ मैं। मम्मी जी आप ही बताओ, मैं कितना भी अच्छा ढोलक बजाता हूँ, ये मोदी जी मेरे ढोलक की तारीफ ही नहीं करते।
नहीं मेरे बेटे, ऐसी बात नहीं है। पिछले वाले गांव में जब अपना लोग गीत सुनाने के लिए गए थे तो तुमने कितना अच्छा ढोलक बजाया था और मोदी जी ने तुम्हारे ढोलक की तारीफ भी की थी। और देखो आज मोदी जी कितना अच्छा गीत गा रहे हैं। वाह मोदी जी वाह, मजा आ गया, बहुत ही मजा आ गया मुझे तो। खेत पर बैठ के आराम से गीत को सुनने का मजा ही निराला है। राहुल तुम ढोलक भी बहुत अच्छा बजा रहे हो और बहन सोनिया जी हारमोनियम भी बहुत अच्छा बजा रही हैं। और मोदी जी के तो जलवे ही जलवे, बहुत ही लय और सुर के साथ गीत गा रहे हैं। आजा तुझको पुकारे मेरे गीत रे। वाह मोदी जी वाह, मजा आ गया आपका ये गीत सुन के मजा आ गया। आप इतना अच्छा आवाज मुंह से निकाल कैसे लेते हो? मैं तो इसी सोच में रहता हूँ। गाना गाने की मैंने भी बहुत बार कोशिश की, लेकिन इतना अच्छा गाना मैं नहीं गा पाता हूँ जितना अच्छा आप गा रहे हो। लेकिन लालू जी थोड़ा पीछे हट के बैठे, तुम तो बिल्कुल पीछे बैठे हुए हो। मैं सही तरीके से हारमोनियम नहीं बजा पा रही हूँ, थोड़ा सा पीछे हट के बैठो। लो बहन सोनिया जी पीछे हट के बैठ जाता हूँ, इसमें क्या जाता है। लो बहन सोनिया जी आपके हारमोनियम बजाने पे और मोदी जी आपके गाने गाने पे मेरी तरफ से दस रुपए का इनाम। लालू जी बहुत बहुत धन्यवाद। इसी बात पे एक और बहुत ही बढ़िया गीत सुनिए। चला जाता हूँ किसी के धुन में। वाह मोदी जी वाह मोदी जी वाह, क्या बात है। आपका ये गीत सुन के देखो शिवराज सिंह जी के मुंह से तो कुछ निकल ही नहीं रहा, बिल्कुल चुपचाप सुन रहे हैं आराम से। और वो सबसे पीछे मनमोहन सिंह जी बैठे पेड़ के नीचे, वो भी आराम से सुन रहे हैं। योगी जी मैं तो बहन सोनिया जी का हारमोनियम बजाना देख रहा हूँ, बहुत ही बढ़िया हारमोनियम बजा रही हैं। और भाई लोगों वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। राहुल मुझे ये हरकतें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, इसीलिए काम पर मैं तुम्हें नहीं लाता हूँ। अब हम सब लोग तो धान की पौध लगा रहे हैं, लेकिन तुम खड़े खड़े मुंह देख रहे हो। ऐसे काम बिल्कुल नहीं चलेगा, हमारे साथ बराबर की मेहनत करो। अरे मोदी जी कब तक झुके झुके धान की पौध लगाएं? सुबह से अपना लोग खेत पर आए हुए हैं और दोपहर का खाने का टाइम होने को जा रहा है, लेकिन अभी तक तुम हमसे काम करा रहे हो। तुम ठेकेदार हो तो इसका ये मतलब नहीं कि पूरा पूरा दिन तक काम कराओ। कमर दर्द करने लगी झुके झुके, मुझसे अब झुककर धान की पौध नहीं लगाई जाती। मैं तो अब जा रहा हूँ यहाँ से काम वाम छोड़कर। तुम तो राहुल ऐसे एहसान दिखा रहे हो जैसे फ्री में काम कर रहे हो, तुम पैसा नहीं लेते हो काम करने का। और ये बताओ क्या तुम अकेले ही झुककर पौध लगा रहे हो धान की? हम नहीं लगा रहे। देखो लालू जी, योगी जी, अखिलेश कितनी बढ़िया तरीके से धान की पौध लगा रहे हैं, बिल्कुल अभी तक खड़े नहीं हुए जब से ये झुककर पौध लगाना चालू किए इन्होंने सुबह से। क्या मोदी जी कह रहे हो कि खड़े नहीं हुए? हमारी तो मजबूरी है आपके पास काम करना। अरे आपके पास काम नहीं करेंगे तो जाएंगे कहाँ, क्योंकि इस बार कहीं पर काम भी नहीं मिल रहा है। सोच रहे हैं आपके ही खेत पर थोड़ा बहुत काम करके कमाई कर ले। अरे मोदी जी थोड़ी देर मैं खड़ा हो जाऊं, मेरी कमर दर्द करने लगी, बिल्कुल झुके झुके खड़ा हो जाऊं मैं भी राहुल के तरह, थोड़ा सा सीधा खड़ा होकर कमर को आराम दे दूं क्या?
अरे तुम सब लोग भी राहुल की तरह बातें करने लगे, ये बात मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। लालू जी मैं तो तुम्हें सबसे ज्यादा मेहनत करने वाला समझता था, लेकिन ये क्या कर रहे हो तुम? तुम भी खड़े होने की सोच रहे हो। अगर ऐसे ही खड़े होकर हम सब लोग काम करते रहे तो हो गया काम। ये पूरे महीने में भी धान की पौध नहीं लग पाएगी और पड़ोस वाले खेत में धान पूरा पक जाएगा।
अरे मोदी जी, मोदी जी सुनो मोदी जी।
बोलो अखिलेश, क्या बात हो गई, अब तुम्हें क्या दिक्कत है, तुम भी अपनी बताओ।
अरे दोपहर का खाना खा ले, अब तो दोपहर का खाने का टाइम हो गया, तीन बजने वाले हैं। कब तक इस कड़कती दोपहरी में काम करवाते रहोगे? राहुल तो काम छोड़ के जा रहा है, कहीं ऐसा ना हो हम भी काम छोड़ के चले जाएं। कम से कम खाना तो हमें टाइम पे खिला दिया करो। भाई लोगों वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
राहुल तुम मुझे यहाँ पर किस लिए बुला कर लाए हो, बताओ मुझे किस लिए लाए हो?
अरे मोदी जी क्या बताऊं, मैंने सोचा एक घर मैं भी बना लेता हूँ। मैंने घर बनाना शुरू किया और मेरे घर पर ये केजरीवाल जी, ओवैसी जी, योगी जी, लालू जी और अखिलेश जी, ये सब लोग majdoori कर रहे थे, यही घर बना रहे थे। अब ये मेरा आधा घर बना हुआ बीच में छोड़कर चले आए हैं। दोबारा मेरे घर को बनाने के लिए ये लोग जा ही नहीं रहे, काम पर जा ही नहीं रहे। बताओ मैं क्या करूं, आधा घर बना बनाया रह गया मेरा। इसीलिए मैं आपको बुला कर लाया हूँ, आप ही मदद करो।
देखो मोदी सर जी, हम आपके पास खुद जाने वाले थे। हमने राहुल का घर बीच में बनाना इसलिए छोड़ दिया क्योंकि राहुल majdoori बहुत कम दे रहा है। किसी से भी पूछ लो, गांव में दो सौ रुपए दिन की majdoori मिल रही है, लेकिन ये दिन भर के काम करने के डेढ़ सौ रुपए देता है। हम काम पर नहीं जाएंगे जब तक ये दिन भर के काम करने के दो सौ रुपए नहीं देगा। क्यों भाई राहुल, जब दो सौ रुपए majdoori पूरे गांव में चल रही है तो तुम डेढ़ सौ रुपए majdoori क्यों दे रहे हो इन लोगों को? तो ये काम पर कैसे आ जाएंगे? तुम्हारा घर तो बीच में रह ही जाएगा बना हुआ।
लेकिन मोदी जी एक बात बताओ, इन्होंने आधा घर तो मेरा डेढ़ सौ रुपए की majdoori में ही बना दिया, अब ये दो सौ रुपए की majdoori करना चाहते, ये कोई बात है?
देखो राहुल, डेढ़ सौ रुपए में हमने आधा घर इसलिए बना दिया तुम्हारा क्योंकि उस टाइम डेढ़ सौ रुपए majdoori ही चल रही थी गांव में। अब महंगाई बढ़ गई, दो सौ रुपए majdoori हर majdoor मांगने लगा, तो हम भी दो सौ ही रुपए लेंगे, नहीं तो तुम्हारा घर ऐसी अध बना रह जाएगा। अब तुम समझ लो।
चलो काम पे चलो तुम सब लोग, मैं एक सौ पिछहत्तर रुपए majdoori देने को तैयार हूँ।
राहुल एक सौ पिछहत्तर रुपए में काम नहीं चलेगा, जब गांव में majdoori दो सौ रुपए चल रही है तो दो सौ रुपए लेंगे हम, नहीं तो घर को ऐसी आधा बना छोड़ दो। मोदी इंस्पेक्टर जी आप ही बताओ। राहुल कैसी बचकानी बात कर रहे हो कि एक सौ पिछहत्तर रुपए, जब गांव में दो सौ रुपए majdoori चल रही है तो तुम्हें इन सब लोगों को दो सौ रुपए majdoori देना पड़ेगी।
अरे मोदी सर जी, मैं आपको अपनी तरफ से लाया हूँ या इनकी तरफ से लाया हूँ? आप तो इनकी तरफ की बात कर रहे हैं।
राहुल मैं बिल्कुल सही बात कर रहा हूँ, जायज बात कर रहा हूँ। जब गांव में majdoori दो सौ रुपए एक आदमी की majdoori चल रही है तो तुम्हें दो सौ रुपए देना पड़ेंगे, नहीं तो तुम्हारा ऐसी अध बना घर रह जाएगा। दीवारें खड़ी हुई है, आंधी बारिश में गिर जाएंगी। घर को पूरा बनवा लो।
चलो ठीक है मोदी जी, आप कहते हो तो मैं दो सौ रुपए majdoori देने को तैयार हूँ इन सब लोगों को। चलो काम पर। ये हुई ना बात राहुल, तुम इतने दिनों से हमें ऐसी खाली बैठा ले पड़े हो, अगर तुम शुरू में ही मान जाते तो हम दस दिन से खाली बैठे, दस दिन के हमारा काम खराब हो गया कि नहीं हो गया? अरे ओवैसी जी, ये राहुल ऐसे थोड़ी मान जाते, अगर मोदी इंस्पेक्टर जी नहीं आते तो ये अभी भी नहीं मानते। और भाई लोगों, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।